तो नमस्कार, बिहार में सरकारी नौकरी को लेकर एक खबर खूब चल रही है कि अगले एक साल में बिहार सरकार 12 लाख सरकारी नौकरी देने जा रही है और 11 लाख नए रोजगार सृजित करने वाली है। कई मीडिया रिपोर्ट में इसी तरह की हेडलाइन बन रही है, लेकिन 12 लाख सरकारी नौकरी में आखिर क्या सच्चाई है, आपको इस पूरे वीडियो में पूरे विस्तार से हम आपको समझाएंगे। बहरहाल ये खबर पूरी तरह से सही है कि नीतीश सरकार मिशन मोड में अगले एक साल तक बिहार सरकार के 45 विभागों में खाली पड़े पदों को भर सकती है और कुछ में तो नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो शुरू भी हो चुकी है। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि किस विभाग में कितने पद जो हैं वो खाली हैं और इसके बाद आपको 12 लाख सरकारी नौकरी का सच जो है वो आपको बताएंगे। दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं कि बिहार में किस विभाग में कितने पद जो है वो खाली पड़े हैं या उसमें जो है नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। शिक्षा विभाग की बात करें तो बिहार में शिक्षा विभाग में लगभग दो लाख सत्रह हज़ार के करीब करीब जो है वो पद खाली हैं। स्वास्थ्य विभाग की बात करें तो लगभग पैंसठ हज़ार सात सौ चौंतीस पद खाली हैं और इसमें जो है वो बहाली प्रक्रिया जो है वो चल भी रही। गृह विभाग की बात करें तो इसमें इकतालीस हज़ार जो हैं वो पद जो हैं खाली हैं। ग्रामीण विकास विभाग में लगभग ग्यारह हज़ार जो, जो पद हैं वो खाली हैं। नगर विकास एवं आवास विभाग में जो है उन्नीस सौ अड़तालीस पद, पंचायती राज में पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन पद खाली पड़े हैं। कृषि विभाग में तीन हज़ार पंद्रह पद, पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग में चार हज़ार आठ सौ चौदह पद, वहीं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग में जो है सात सौ बासठ पद खाली हैं। भवन निर्माण में तीन हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पद, मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग में जो है वो दो हज़ार नौ सौ चौरानवे पद जो है वो खाली हैं। वाणिज्य कर विभाग में चौदह सौ उनासी पद जो है वो खाली हैं। सहकारिता विभाग में इक्कीस सौ छः पद जो है वो खाली बताया जा रहा है। आपदा प्रबंधन विभाग की बात किया जाए तो एक हज़ार पैंसठ, निर्वाचन विभाग में 25 पद, ऊर्जा विभाग में पाँच हज़ार पाँच सौ तिरासी, पर्यावरण एवं जलवायु विभाग में पच्चीस सौ बीस पद, वित्त विभाग में पंद्रह सौ चार पद और वहीं खाद्य एवं उपभोक्ता विभाग में छः हज़ार दो सौ इकसठ पद खाली बताए जा रहे हैं। सामान्य प्रशासन विभाग में तीन हज़ार अड़तालीस, तीन, तीन हज़ार आठ सौ पैंतालीस पद जो हैं वो खाली बताए जा रहे हैं। उद्योग विभाग में छः सौ सतहत्तर, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग में एक हज़ार चौहत्तर, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग में इकतीस, श्रम संसाधन विभाग में पाँच हज़ार उनचालीस, विधि विभाग में एक सौ अट्ठाईस, खान एवं भूतल विभाग में तीन सौ एक, लघु जल संसाधन विभाग में सात हज़ार पाँच सौ अड़तालीस, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में जो है चार सौ तीस पद खाली बताए जा रहे हैं। संसदीय कार्य विभाग में सत्रह, योजना एवं विकास विभाग में तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस, लोक स्वास्थ्य में दो सौ अट्ठारह, मद्य निषेध उत्पाद में दो हज़ार इक्यासी, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में पंद्रह हज़ार दो सौ चौदह पद, पथ निर्माण विभाग में दो हज़ार चार सौ पैंसठ पद जो खाली बताए जा रहे हैं। ग्रामीण कार्य विभाग में तीन हज़ार तीन सौ छियालीस पद जो है खाली बताए जा रहे हैं। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग में सात हज़ार एक सौ तिरसठ पद खाली बताए जा रहे हैं। विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी विभाग में जो है छः हज़ार छः सौ अट्ठासी पद खाली बताए जा रहे हैं। समाज कल्याण विभाग में एक हज़ार आठ सौ चौवालीस पद, गन्ना उद्योग विभाग में एक हज़ार छियानवे पद, वहीं पर्यटन विभाग में इक्यानवे, परिवहन विभाग में सात हज़ार पाँच सौ इक्कीस, निगरानी विभाग में तीन सौ इकसठ, जल संसाधन विभाग में तेरह हज़ार सात सौ सात सौ बारह पद जो है वो खाली बताए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर जो जानकारी यहाँ पर मीडिया रिपोर्टों में सामने आई है उसके मुताबिक लगभग चार लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ छिहत्तर पद जो हैं वो फ़िलहाल बिहार सरकार के अलग अलग विभागों में वो खाली पड़े हैं। दोस्तों, आपने इतना तो जान लिया, लेकिन एक साल में 12 लाख नौकरी की बात कहां से आई, चलिए इसकी सच्चाई को जान लेते हैं। दरअसल नीतीश सरकार ने 15 दिसंबर 2020 से सात निश्चय योजना पार्ट टू लागू किया था। इसके तहत 10 लाख सरकारी नौकरी और 10 लाख रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया था। सरकार का दावा है कि अब तक इस योजना के जरिए पाँच लाख सोलह हज़ार जो है वो नियुक्तियाँ दी जा चुकी है। इसके साथ ही 22 लाख से अधिक रोजगार जो है वो सृजित किए जा चुके हैं। मुख्यमंत्री के सात निश्चय पार्ट टू के तहत 10 लाख सरकारी नौकरी देने का जो लक्ष्य निर्धारित किया गया था, अब उसे बढ़ाकर 12 लाख जो है वो कर दिया गया है, जिससे सरकार 2024-25 तक जो है वो पूरा कर देना चाहती है। यही कारण है कि हर जगह एक साल में 12 लाख सरकारी नौकरी देने की हेडलाइन बन गई, लेकिन सच्चाई यही है कि सरकार पाँच साल में 12 लाख सरकारी नौकरी देगी, जिसमें अभी तक पाँच लाख सोलह हज़ार नियुक्तियाँ हो चुकी हैं। सरकार का दावा है कि एक लाख निन्यानवे हज़ार नौकरियां अगले तीन महीने में दे दी जाएगी। वहीं दो लाख ग्यारह हज़ार नियुक्तियों की अनुशंसा जो है वो आयोगों को भेजी जा चुकी है और दो लाख चौंतीस हज़ार नौकरी की अनुशंसा भेजने की तैयारी में है। तो इस तरह इन सब को मिलाकर अगले साल तक पाँच लाख सत्रह हज़ार नौकरी जो है वो सरकार दे दी दे देगी। वहीं आपको बता दें कि राज्य के सरकारी विभागों में कर्मियों के कुल सोलह लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस पद मंजूर है, जिसमें अभी ग्यारह लाख तिरपन हज़ार नौ सौ इक्यावन पदों पर कर्मी काम कर रहे हैं। शेष रिक्त और नवसृजित पदों को सरकार भरने का काम करेगी। तो दोस्तों, बिहार में अगले साल विधानसभा के चुनाव होने हैं। चुनाव समय से पहले भी हो सकते हैं। यही कारण है कि Nitish kumar सरकारी नौकरी को लेकर मिशन मोड में आ चुके हैं। पिछले विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के दौरान बिहार में सरकारी नौकरी का मुद्दा खूब चला है। तेजस्वी यादव ने पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान 10 लाख सरकारी नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन उनकी सरकार नहीं बन सकी। लेकिन जब Nitish kumar ने बीच में बीजेपी का साथ छोड़कर आरजेडी के साथ मिलकर सरकार बनाई तो तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री बने। तो उसी समय बिहार में शिक्षकों की भारी संख्या में बहाली हुई और उन्हें नियुक्ति पत्र दिया गया, जिसका क्रेडिट तेजस्वी यादव ने खूब लिया। और एक तरह से ये नैरेटिव भी बन गया कि तेजस्वी यादव की वजह से ही सरकारी नौकरी मिल रही है। तो अब विधानसभा चुनाव से पहले भारी संख्या में सरकारी नौकरी देकर Nitish kumar उस नैरेटिव को काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं इस बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिए। वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।